जय हिंद दोस्तों, समसामायिकी_Chronicle December 2020 लेकर आज फिर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि आपका RO_ARO का मेंस एग्ज़ाम होने वाला है, इसके लिए जितने भी जितनी भी क्रॉनिकल मैगजीन है जो नहीं अपलोड कर पाए हैं वो सारी की सारी बना के वीडियो आपको अपलोड कर देंगे आपके लिए, और इसकी पीडीएफ फाइल भी आपको अवेलेबल हो जाएगी ताकि आप अच्छे तरीके से एग्ज़ाम दे पाएँ। क्योंकि पिछली जब, अ, यूपीपीएससी प्री एग्ज़ाम हुआ या आरओ का प्री एग्ज़ाम हुआ तो उसमें मैं नहीं कर पाया और काफ़ी नुकसान हुआ, काफ़ी लोगों को सहायता नहीं पहुंच पाई। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए मैं सारी की सारी वीडियो अपलोड कर दूंगा और आप उससे लाभ उठा सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का हमारा समसामायिकी_Chronicle December 2020 का ये अंक। पहला सेगमेंट हमारा आर्थिकी का है और इसमें बता रहे हैं कि गरीबी और साझा समृद्धि रिपोर्ट आई है विश्व बैंक के द्वारा। विश्व बैंक ने ये रिपोर्ट जारी की है, गरीबी और साझा समृद्धि रिपोर्ट 2020। इसमें बता रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण 88 से लेकर 115 मिलियन, 88 से लेकर 115 मिलियन लोग इसकी, अ, गरीबी की ओर जा सकते हैं। 88 से लेकर 115 मिलियन लोग। दूसरा हमारा जो है विश्व आर्थिक परिदृश्य है। विश्व आर्थिक परिदृश्य यानी कि, अ, वर्ल्ड इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस है और ये आईएमएफ के द्वारा जारी किया जाता है। आईएमएफ इसको, इस रिपोर्ट को जारी करता है। इसमें बताया गया है कि वैश्विक वृद्धि दर जो है ग्लोबली वो माइनस फोर पॉइंट फोर होगी, माइनस फोर पॉइंट फोर होगी। इंडिया की देखें तो माइनस टेन पॉइंट थ्री होगी और इसी के साथ ब्राज़ील की भी है और रशिया की भी है। चाइना में खास बात यह है कि इसकी वृद्धि दर माइनस में ना होकर प्लस में है। कितनी है? 1.9% इसकी ग्रोथ होगी 2020 में चाइना की। तो चाइना केवल प्लस में है, हमारे आसपास बाकी सारे के सारे रशिया हो या कोई भी देश हो उनकी सबकी माइनस में जा रही है। ग्लोबली 4.4 जा रही है माइनस में और भारत की 10.3 जा रही है माइनस में। नेक्स्ट हमारा है आयुष्मान सहकार योजना। ये सहकारी समितियों द्वारा स्वास्थ्य क्षेत्र में सुधार के लिए लाई गई है। स्वास्थ्य क्षेत्र हमारा जो हेल्थ सेक्टर है इसमें सुधार के लिए ये आयुष्मान सहकार योजना, क्या नाम है? आयुष्मान सहकार योजना। सहकारी इस वजह से लगा है क्योंकि ये सहकारी समितियों के द्वारा चलाई जाएगी, इस वजह से सहकार शब्द जोड़ा गया है। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम यानी कि एनसीडीसी सहकारी समितियों को 10,000 करोड़ तक ऋण उपलब्ध कराएगी। इसमें क्या होगा? कुछ खास नहीं होगा। जो एनसीडीसी है इसके माध्यम से सहकारी समितियों को 10,000 करोड़ तक के आवधिक ऋण, आवधिक ऋण उपलब्ध कराए जाएंगे ताकि ये सहकारी समितियां स्वास्थ्य क्षेत्र में अपना योगदान कर सकें। नेक्स्ट हमारा है वर्ष दो हज़ार सॉरी, वर्ष 2100 तक, वर्ष 2100 तक भारत में सबसे अधिक कार्यशील आबादी होगी। यह लैंसेट की रिपोर्ट है। किसकी? लैंसेट की रिपोर्ट आई है और वो कह रहा है कि वर्ष दो, वर्ष 2100 तक भारत में सबसे ज़्यादा कार्यशील, सबसे ज़्यादा कार्यशील आबादी मतलब काम करने वाली जनसंख्या, पॉपुलेशन होगी। ओके, औद्योगिक कामगारों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की नई श्रृंखला आई है। किसके लिए? औद्योगिक कामगारों के लिए उपभोक्ता मूल्य की नई श्रृंखला, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की नई श्रृंखला आई है। और इसमें खास बात यह है कि आधार वर्ष को, आधार वर्ष को 2016 लिया गया है। 2016 आधार वर्ष को लिया गया। जो नई श्रृंखला आई है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की, उसमें आधार वर्ष को 2016 लिया गया है। अरुणाचल प्रदेश के लिए ईएसआई यानी कि कर्मचारी राज्य बीमा कवर का विस्तार किया गया है। कहाँ तक के लिए? अरुणाचल प्रदेश तक के लिए। नेक्स्ट हमारा है अटल सुरंग। ये दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। कौन सी राजमार्ग? सबसे लंबी खाली नहीं, राजमार्ग सुरंग, सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग का उद्घाटन हुआ है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपको, आपके लिए। ये मनाली से लाहौल स्पीति को जोड़ती है। मनाली, कुल्लू मनाली आप जानते होंगे, ये अपना हिमाचल प्रदेश में पड़ती है। लाहौल स्पीति भी हिमाचल प्रदेश में पड़ती है, ठीक है। ये कुल्लू घाटी को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ती है। लंबाई इसकी देखें, क्योंकि कई बार पीसीएस में लंबाई ज़्यादा पूछता है, पुल उल की लंबाई या सुरंग की लंबाई, या आ, कोई अगर हाईवे बनाया जाता है तो उसकी लंबाई पूछते हैं, एक्सप्रेस वे वगैरह। तो 9.02 किलोमीटर है इसकी लंबाई, 9.02 किलोमीटर है। और ये पीर पंजाल, पीर पंजाल पर्वतमाला में स्थित है। नेक्स्ट हमारा है बैंगलोर रोज़। बैंगलोर रोज़, ये रोज़ नहीं है, कुछ और है। बैंगलोर रोज़ और कृष्णापुरम प्याज, ये दोनों प्याज की किस्में हैं, वैरायटी हैं। क्या है? बैंगलोर रोज़ और कृष्णापुरम प्याज के निर्यात की अनुमति दे दी। आपने देखा होगा आलू, प्याज, टमाटर के दाम में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो गई थी, लोगों के खाने की थाली से ये लोग गायब हो गए थे। लेकिन इसके लिए भारत सरकार ने प्याज के निर्यात पर रोक लगा दी थी। तो बेंगलोर रोज़ तथा कृष्णापुरम प्याज के निर्यात की अनुमति दे दी गई। ये खास किस्म का प्याज होता है, इसमें तीखापन ज़्यादा होता है, इसका कलर पिंक कलर का होता है। तो ये अपने तरीके का एक अलग प्याज है और इसको जीआई टैग भी मिला है। स्वच्छता साक्षरता अभियान नाबार्ड के द्वारा ग्रामीण आबादी व्यवहार परिवर्तन ये अभियान है। ग्रामा, ग्रामीण आबादी में व्यवहार में परिवर्तन आए, इसके लिए ये चलाया गया स्वच्छता साक्षरता अभियान। ये नाबार्ड के द्वारा चलाया गया है। खास बात यह है कि आपको याद रखना है, नाबार्ड के द्वारा, नाबार्ड के द्वारा चलाया गया। ग्रामीण आबादी जो हमारी रूरल हमारी आबादी है, पॉपुलेशन है, उसके व्यवहार में बिहेवियरल चेंज लाना है हमें। घरेलू शौचालयों के निर्माण हेतु ऋण सुविधा प्रदान की जाएगी। इसमें क्या होगा, और एक और चीज़ की जाएगी, घरेलू जो शौचालय हैं, टॉयलेट्स हैं, इनके निर्माण के लिए नाबार्ड जो है ऋण सुविधा देगा, ऋण सुविधा देगा। बांध पुनर्वास और सुधार योजना का दूसरा व तीसरा चरण स्टार्ट हो गया। बांध पुनर्वास और सुधार योजना हमारे यहाँ चल रही है, इसका पहला चरण स्टार्ट हो चुका था और दूसरा और तीसरा चरण इसका चालू होगा। परियोजना की लागत दस हज़ार दो सौ ग्यारह करोड़ होगी, दस हज़ार दो सौ ग्यारह करोड़ होगी और अवधि इसकी दस वर्ष होगी, दस वर्ष होगी। ये आपको याद रखने की ज़रूरत है। जूट सामग्री पैकिंग अनिवार्यता संबंधी नियम जारी किए गए हैं। जूट अनिवार्यता संबंधी नियम, ये कहा गया है कि खाद्यान्नों की जो पैकिंग होगी, जो गेहूं, धान वगैरह जो भी खाद्यान्न होते हैं, दालें वगैरह हैं, उनकी हंड्रेड परसेंट पैकिंग जूट के बोरों में होगी, टाट के बोरे या जूट के बोरे जो कहे जाते हैं, और बीस परसेंट चीनी अनिवार्य रूप से जूट के बोरों में पैक की जाएगी। तो आपको याद रखना है कि जितने भी खाद्यान्न होते हैं वो हंड्रेड परसेंट पूरी की पूरी, उसमें प्लास्टिक या किसी और बैग में पैक नहीं किए जा सकते। चीनी की केवल बीस परसेंट, बाकी आप अस्सी परसेंट किसी और में कर सकते हैं। ये राष्ट्रीय घटनाक्रम देख लेते हैं। स्टार्स प्रोजेक्ट, स्टार्स प्रोजेक्ट चलाया गया है। ये स्कूली शिक्षा जो है उसमें सुधार के लिए चलाया गया है। ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से चलाया जा रहा है। वर्ल्ड बैंक ने इसके लिए 500 मिलियन डॉलर दिए हुए हैं। 500 मिलियन डॉलर की सहायता राशि दी हुई है। 500 मिलियन डॉलर की सहायता राशि दी गई है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। राष्ट्रीय आकलन केंद्र, राष्ट्रीय आकलन केंद्र की स्थापना की जाएगी और इसका नाम परख रखा जाएगा। इवैल्यूएशन सेंटर जो रखा बनाया जाएगा उसका नाम परख रखा जाएगा। इसमें छह राज्य शामिल होंगे, सारे देश में लागू नहीं है, ये छह देशों में लागू है। इसमें है हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरला और ओडिशा। ये राज्य छह राज्य शामिल हैं इस स्टार्स प्रोजेक्ट में। स्टार्स प्रोजेक्ट में छह राज्य शामिल हैं। ये जो स्कूल हैं उनके इन्हांसमेंट के लिए ये शिक्षा में सुधार आए, आउटकम अच्छे आए, इसके लिए ये स्टार्स प्रोजेक्ट चलाया गया है। इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 आई है। ये इंडिया हैप्पीनेस है, ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट नहीं है। इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है प्रबंध प्रबंधन विकास संस्थान गुरुग्राम के द्वारा जारी किया गया है। प्रबंधन विकास संस्थान गुरुग्राम के द्वारा जारी किया गया है। इसमें समग्र रैंकिंग में शीर्ष स्थान देखें, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड अगर देखें तो पहला स्थान जो सबसे खुशहाल है, हैप्पी है, वो मिजोरम है।
पंजाब दूसरे में नंबर पे आता है और तीसरे में अंडमान निकोबार आता है। तो first, second and third rank है मिजोरम, पंजाब और अंडमान में इंडिया हैप्पीनेस रैंक में। सबसे निचले पायदान पर छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ सबसे दुखी है। उत्तराखंड सेकंड नंबर का सबसे दुखी है। तो ये छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड सबसे निचले पायदान पर आते हैं। थैलसीमिया बाल रोग अभियान, थैलसीमिया बाल सेवा योजना का दूसरा चरण स्टार्ट हुआ है और इसमें शोषित समाज के बच्चों के लिए ये योजना लाई गई है, शोषित समाज के बच्चों के लिए। इसमें क्या है कि ऐसे रोगियों को एक बार इलाज का अवसर प्रदान करना जिनके घर में ही दानकर्ता डोनर हैं। देखो, थैलसीमिया एक अनुवांशिक रोग होता है, थैलसीमिया ये खून संबंधी रोग होता है। तो अगर दानकर्ता डोनर उनके घर में ही मौजूद है तो इलाज की सारी सुविधा प्रदान करने के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया है। और कोल इंडिया का सीएसआर जो है, सीएसआर दो परसेंट अनिवार्य होता है जितने भी कंपनी है उनके लिए। तो कोल इंडिया का जो सीएसआर फंड होगा वित्तीय योजना को जो 2017 से प्रारंभ है, तो ये इसमें पैसे लगाएगी। सीएसआर योजना से इसका वित्तीयन किया जाएगा। जो कोल इंडिया का सीएसआर का पैसा है उससे इसका वित्तीयन होगा। नेक्स्ट हमारा है महिलाओं से संबंधित आपराधिक मामलों पर दिशा निर्देश आए हैं गृह मंत्रालय के द्वारा। आप जानते हैं कि दिन ब दिन महिलाओं के खिलाफ अत्याचार कम नहीं हो रहे हैं, लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। और जबकि इतना ज़्यादा अवेयरनेस फैलाई जा रही है, इतना ज़्यादा शासन प्रशासन चुस्त दुरुस्त हो रहा है, नए नए कानून आ रहे हैं, बावजूद इसके महिलाओं के खिलाफ अत्याचार कम नहीं हो रहे हैं। तो एक रिपोर्ट आई है, गृह मंत्रालय की रिपोर्ट है, देखें, घटना की रिपोर्टिंग के दो महीने के भीतर बलात्कार के मामलों की जाँच करना अनिवार्य है। देखो, अब ये कर दिया कि अगर किसी महिला का बलात्कार होता है तो रिपोर्टिंग के, जैसे ही रिपोर्टिंग होती है इसके दो महीने के विद इन टू मंथ्स इसकी जांच यानी कि इन्वेस्टिगेशन, पुलिस के द्वारा इन्वेस्टिगेशन करना अनिवार्य हो गया विद इन टू मंथ, दो महीने के भीतर। मृतक द्वारा लिखित या मौखिक बयान जांच के जांच में प्रासंगिक तथ्य होंगी। अगर मृतक ने, अगर मर गई है महिला, तो कुछ लिखित रूप में छोड़ दिया है उसने या कुछ मौखिक रूप से बयान दर्ज कराए हैं, वीडियो वगैरह जारी किया है, तो ये रेलेवेंट एविडेंस होंगे जांच में, रेलेवेंट एविडेंस होंगे जांच में, ठीक है। महिलाओं के खिलाफ अपराध में अनिवार्य आवश्यकताओं का पालन करना होगा। अगर महिलाओं के खिलाफ जांच हो रही है तो जो भी नॉर्म्स होते, जो भी नियम कानून बनाए गए हैं कि भाई महिला कांस्टेबल होने चाहिए, कि अगर इंक्वायरी करनी है तो उसके घर पर जाकर करो, उसको थाने नहीं बुलाना है, है ना। तो ये तमाम सारे चीज़ें की जाती है महिलाओं की जांच के मामले में। तो ये सारे नियमों का पालन अनुपालन किया जाएगा। जीरो प्राथमिकी तथा यौन अपराधियों पर राष्ट्रीय डेटाबेस का प्रावधान है। जीरो प्राथमिक का मतलब होता है कि अगर जहां घटना हुई है उस थाने में अगर रिपोर्ट नहीं दर्ज कराई जा सकती है तो जो नज़दीकी थाना है वहां जाके जीरो एफआईआर दर्ज कराई जाती है। उसके बाद वो एफआईआर जाके जो संबंधित थाना होता है वहाँ जाके वो ट्रांसफ़र कर दी जाती है। तो इसी को जीरो एफआईआर कहते हैं। और अपराधी, अगर यौन अपराधी हैं अगर कोई, तो इनका एक डेटा बनाया जाएगा, राष्ट्रीय डेटाबेस बनाया जाएगा, ताकि अगर ये रिपीट करते हैं अपने अपराध को तो जो हमारा राष्ट्रीय डेटाबेस है वहाँ से इनकी पूरी कुंडली खाका जितना भी इनका है वो निकाला जा सके। पीएमजीएसवाई जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है के कार्यान्वयन में मंडी जिला, जो हमारा हिमाचल प्रदेश का मंडी जिला है, वो शीर्ष है। यानी कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत मंडी जिले में सबसे ज़्यादा सड़कें बनाई गई हैं। भारत में अपराध 2019 रिपोर्ट आई है, एनसीआरबी की रिपोर्ट है, एनसीआरबी की। <clears throat> ये कहा गया है कि 2018 की तुलना में 2019 में सात दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। कितनी वृद्धि? अपराधों में सात दशमलव तीन की वृद्धि हुई है। महिला एवं अनुसूचित जातियों के खिलाफ अपराध में यूपी, किसके, महिलाओं के खिलाफ या एससी के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपराध कहीं महिला और एससी के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपराध हुए हैं उत्तर प्रदेश में। दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट हमारा है महिला एवं अनुसूचित जातियों के खिलाफ बलात्कार। देखें, अपराध सबसे ज़्यादा यूपी में हुए हैं महिलाओं और एससी के खिलाफ। अगर बलात्कार की बात करें, महिला और एससी के खिलाफ बलात्कार की घटनाएं, तो इसमें राजस्थान नंबर एक पर है। अनुसूचित जातियों के खिलाफ अपराध व बलात्कार, अनुसूचित जनजाति सॉरी एसटी के खिलाफ चाहे वो अपराध हो या बलात्कार हो, ये दोनों मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा हुए हैं। अब इसकी वजह ये हो सकती है क्योंकि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा एसटी रहते हैं, तो जहाँ सबसे ज़्यादा एसटी रहेंगे तो उनके खिलाफ अपराध भी वहीं सबसे ज़्यादा होंगे। तो चाहे अपराध हो या एसटी के खिलाफ बलात्कार हो, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में हुए हैं। बाकी आपको बता चुके हैं। कामधेनु दीपावली अभियान चलाया गया है और इसका मकसद ये है कि दीपावली पर गाय के गोबर पंचगव्य उत्पादों को बढ़ावा देना। तो कामधेनु दीपावली अभियान है। तो दीपावली गाय के गोबर के बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं, तो उनके प्रोडक्ट को बढ़ावा देने के लिए ये कामधेनु दीपावली अभियान चलाया गया है। आदिवासियों के लिए तकनीकी पहल चलाई गई है, टेक फॉर ट्राइब्स। ये एक पहल है, इनिशिएटिव है, इसका नाम है टेक फॉर ट्राइबल। ये आदिवासियों के लिए तकनीकी पहल है, ये टेक्निकल नॉलेज देने की बात की जा रही है, तो ये दी जाएगी आदिवासियों को। भारतीय कपास के पहले ब्रांड और लोगों का लोकार्पण किया गया है। भारतीय कपास, इंडियन जो कॉटन है, इसका ब्रांड जारी किया गया, ब्रांडिंग की गई है और इसका लोगो भी जारी किया गया है और इसका ब्रांड का नाम होगा कस्तूरी ब्रांड। भारतीय कपास को किस नाम से जाना जाएगा? कस्तूरी ब्रांड। और ये भारतीयता का प्रतीक होगा, हमारा भारतीयता का प्रतीक होगा। बौद्धिक संपदा साक्षरता और जागरूकता अभियान यह कपिला चलाया गया। इसका नाम क्या है? Kalam programme, Kalam programme for intellectual property literacy and awareness, shortcut में इसको बोलेंगे कपिला। तो ये बौद्धिक संपदा जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इसके लिए लिटरेसी और अवेयरनेस प्रोग्राम है, ये, ये चलाया गया है कपिला प्रोग्राम। पुरुष कर्मचारियों को भी जो सीसीएल होता है, चाइल्ड केयर लीव, ये ले सकेंगे। ऐसे कौन-कौन से एलिजिबल होंगे इसके लिए? ऐसे सिंगल पुरुष अभिभावक जो विधुर हैं, यानी कि उन्होंने शादी किया, उनकी वाइफ ख़त्म हो गई, उनको मिलेगी, या जिन्होंने शादी किया उनका तलाक हो गया उनको मिलेगी, या जो अविवाहित हैं उनका कोई बच्चा गोद लिया है या जो भी, तो उनको मिलेगा। तीन को मिलेगा, विधुर, तलाकशुदा और अविवाहित, ये तीनों पुरुष कर्मचारियों को सीसीएल लीव मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम देख लेते हैं। भारत अमेरिका 2+2 वार्ता, थर्ड वार्ता हुई है 2+2, ये हैदराबाद हाउस नई दिल्ली में हुई थी। भारत की तरफ से राजनाथ सिंह थे हमारे रक्षा मंत्री और एस जयशंकर हमारे गृह मंत्री थे। अमेरिका की तरफ से मार्क एस्पर, मार्क एस्पर वहाँ के रक्षा मंत्री थे और माइक पोम्पियो वहाँ के गृह मंत्री थे। और यहाँ पे बी सी ए समझौता हुआ है, उस पर हस्ताक्षर हुए। Basic exchange, basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation, basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। वैश्विक भुखमरी सूचकांक जो है, भुखमरी सूचकांक हंगर इंडेक्स, ये जारी किया गया है और भारत चौरवा नाइन्टी फोर्थ प्लेस है। भारत गंभीर भूख की श्रेणी में है। किसमें है? गंभीर भूख की श्रेणी में आता है। चौरानवेवां स्थान है भारत का, चौरानवेवां स्थान है भारत का। और 2019 में देखें तो 102 था, 2018 में देखें तो 103 था। तो ये इसका थोड़ा सा सही हो रहा है। पड़ोसी देख, पड़ोसी देश देखें तो चौंसठ है, श्रीलंका का, नेपाल का तिहत्तर है, म्यांमार का अठहत्तर है, इंडोनेशिया का सत्तर है। तो ये सब दिए गए हैं। बांग्लादेश की भी स्थिति हम सबसे हमसे सही है, पाकिस्तान की भी स्थिति हमसे सही है। भारत 35 वर्ष के बाद आईएलओ के शासी परिषद का अध्यक्ष बना है। जो आईएलओ है, आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसका, उसका जो शासी परिषद है यानी कि गवर्न, गवर्निंग काउंसिल है, उसका अध्यक्ष बन गया है भारत, भारत बन गया है। असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक दो हज़ार दो, दो हज़ार बीस जारी किया गया है। शीर्ष देश नॉर्वे है और भारत का स्थान एक सौ उनतीसवां है। नागोर्नो कराबाख एक क्षेत्र है, यहाँ पर संघर्ष जारी है, रूस की मध्यस्थता से ये हुआ है। अजरबैजान, अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच, अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच ये लड़ाई चल रही है और रूस के द्वारा इसकी मध्यस्थता की गई है। भारत द्वारा म्यांमार को सिंधुवीर पनडुब्बी दी गई, सिंधुवीर पनडुब्बी दी गई है। भारत डेनमार्क हरित रणनीति साझेदारी की वर्चुअल बैठक में निर्णय लिए गए हैं। भारत और डेनमार्क की हरित रणनीतिक साझेदारी बैठक हुई है, हरित रणनीतिक साझेदारी बैठक हुई है किसके बीच? भारत और डेनमार्क के बीच। कोवाक्स ये पहल है, चीन भी शामिल हो गया है, कोवाक्स पहल में चीन भी शामिल हो गया है। यह कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पहल है। कोवाक्स क्या है? कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पहल है। पाकिस्तान यूएनएचआरसी का पुनः सदस्य निर्वाचित हो गया है। जो United Nation human right commission है उसका पाकिस्तान फिर से सदस्य बन गया है। विज्ञान प्रौद्योगिकी देख लेते हैं। सौर मिसाइल का लॉन्च की गई है। S L B M K fifteen Sagarika का भूमि संस्करण है सौर मिसाइल। I N S Kavaratti नौसेना बेड़े में शामिल की गई है और ये प्रोजेक्ट जो 28 चल रहा था कोमोर्ता क्लास का, उसके उस उसके अंतर्गत निर्मित हुई है। ये राडार से बच निकलने वाली पनडुब्बी रोधी युद्धपोत है। S S Kalpana Chawla cargo अंतरिक्षयान लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा। एस एस कल्पना चावला ये भारतीय मूल की थी। डॉल्फिन जल सफारी योजना उत्तर प्रदेश, बिहार व पश्चिम बंगाल में चलाई जा रही है। तीन राज्यों में है, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में डॉल्फिन जलज सफारी। रुद्रमा वन ये एंटी रेडिएशन मिसाइल है, एंटी रेडिएशन मिसाइल है, इसका परीक्षण किया गया है और ये दुश्मन के रडार संचार साइटों और अन्य रेडियो आवृत्ति उत्सर्जन लक्ष्य आदि का पता लगाने व नष्ट करने में सक्षम है। यानी कि उसको जो भी रेडियो फ्रिक्वेंसी होगी उसको डिटेक्ट भी कर लेगी और उसको डिस्ट्रॉय भी कर देगी। तो ऐसी ये है रुद्रमा वन। स्मार्ट मिसाइल ये क्या है? ये supersonic missile assisted release of torpedo, इसका नाम है पूरा। स्मार्ट मिसाइल का सफल प्रक्षेपण डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। ट्यूबरियल लार ग्रंथियों की खोज की गई है। तीन तरीके की लार ग्रंथियां सलाइवा ग्लैंड्स होती है हमारे मुंह में, लेकिन ये चौथे टाइप की लार ग्रंथियां की खोज अभी हाल ही में हुई है और इसको खोजने वाले हैं नीदरलैंड के शोधकर्ता। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल प्रोटोटाइप कार बनाई गई है। पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल, कौन सा हाइड्रोजन ईंधन cell prototype car CSIR व KPIT के द्वारा निर्मित की गई है और इसमें टेक्नोलॉजी जो यूज की गई है वो है low temperature proton exchange membrane, जो कि पैंसठ से पचहत्तर डिग्री सेल्सियस पर संचालित होती है। Low temperature proton exchange membrane technology use की गई है हाइड्रोजन ईंधन सेल में। भारतीय हिमालयी क्षेत्र में हींग की खेती शुरू की गई है। देखिए अभी हाल ही में बहुत ज़्यादा यूपीपीएससी में हींग पर लेकर काफ़ी क्वेश्चन आए थे। अभी हाल ही में पूछा गया था, यूपीपीएससी में पूछा गया था, प्री में पूछा गया था कि हींग पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है या पौधे से कौन सी चीज़ प्राप्त होती है, तो हींग प्राप्त होती है और जड़ से प्राप्त होती है। तो इसकी खेती की जाएगी, ये पालमपुर में होगी, H I S B T Palampur के द्वारा की जाएगी। लाहौल घाटी में, लाहौल घाटी में होगी और गांव का नाम है क्वारिंग गांव है, क्वारिंग गांव में होगी हींग की खेती। एक्वापोनिक्स एक नई तकनीक है जो मछली पालन और जो हमारे पौधे होते हैं इनको साथ-साथ उगाया जाता है। मछली भी पाली जाती है और पौधे भी उगाए जाते हैं। तो साथ-साथ है मछली से पौधे लाभान्वित होते हैं और पौधे से मछली लाभान्वित होती हैं। तो ये गुरु अंगद देव पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय लुधियाना है, वहाँ पर एक प्रायोगिक तौर पर ये सुविधा बनाई गई है। ब्रेथ प्रिंट क्या है? ये बायोमार्कर है। क्या है? Biosensor, biomarker, sorry biomarker है जो सांस में पाए जाने वाले हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया का शीघ्र पता लगा लेंगे। विजन ज्योति ये एक कार्यक्रम है जिसमें नौ से बारहवीं तक के जो मेधावी छात्र है वो शामिल हो सकते हैं। इसमें छात्रवृत्ति भी दी जाएगी, वैज्ञानिक संस्थानों का दौरा भी कराया जाएगा, विज्ञान शिविर भी आयोजित किए जाएंगे और व्याख्यान, कैरियर परामर्श वगैरह भी होगा। कैरियर काउंसलिंग होगी, लेक्चर होंगे, टूर भी होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी। एंगेज विद साइंस एक प्रोग्राम चलाया गया है। इसमें क्या है कि डिजिटल उपकरणों यानी कि डिजिटल इंस्ट्रूमेंट के थ्रू साइंस और टेक आधारित सामग्री का उपयोग कर सकेंगे। जो एंगेज विद साइंस है उसमें साइंस टेक जो सामग्री है, मटेरियल है, उसका यूज कर पाएंगे हम। गेहूं की नई किस्म है एम ए सी एस चौंसठ अठहत्तर, ये अगरकर इंस्टीट्यूट पुणे के द्वारा ईजाद की गई है और इसकी मैच्योरिटी पीरियड जो है, परिपक्वता अवधि, वो 110 दिन है और रतुआ रोग के लिए प्रतिरोधी है, यानी कि रतुआ रोग नहीं लगेगा। दूसरे सबसे बड़ी बात है कि ये न्यूट्रिशनल वैल्यू इसकी बहुत ज़्यादा है, यानी कि प्रोटीन, जिंक और आयरन से भरपूर है। राजकरण रॉय जो है भारतीय बैंक के अध्यक्ष बनाए गए, भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं। राज्य समाचार देखें तो उत्तर प्रदेश से देखें तो प्रत्येक थाने में स्थापित स्थापित होगा महिला हेल्प डेस्क। जम्मू कश्मीर से देखें तो वनारोपण की मियावाकी पद्धति शुरू की जाएगी। मियावाकी पद्धति ये हमारे जापान की पद्धति है जो कम समय में सघन वनों को उपजाने की नई तकनीक है, बिल्कुल नई तकनीक है, यानी कि वनों को बढ़ाना है, अगर वनों को बढ़ाना है जल्दी समय में तो ये मियावाकी तकनीक बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही मुफीद है। गोवा, गुजरात से देखें तो किसान सूर्योदय योजना चलाई जा रही है, इसमें 16 घंटे बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। गोवा देखें तो गोवा हर घर जल वाला पहला राज्य बन गया है, यानी 2024 तक हमें सभी घरों को जल पहुंचाना है, तो ऐसे ये टारगेट गोवा ने अभी से अचीव कर लिया है। हरियाणा देखें तो एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक जो जारी किया गया उसमें हरियाणा नंबर एक पे है। एनीमिया से मुक्त होने वाले जो इंडेक्स जारी किया गया है उसमें हरियाणा नंबर एक पर है। केरला देखें तो सार्वजनिक शिक्षा को सार्वजनिक शिक्षा को डिजिटल करने वाला पहला राज्य बन गया है, डिजिटल करने वाला। दिल्ली देखें तो युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान चलाया गया है, वार अगेंस्ट पोल्यूशन अभियान कैंपेन चल रहा है क्योंकि वहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। खेल देखें तो चर्चित व्यक्तित्व तो सबसे पहले देखते हैं तो निहाल सरीन है। क्यों चर्चा में रहे? क्योंकि इन्होंने चेस डॉट कॉम की जूनियर स्पीड ऑनलाइन चैंपियनशिप 2020 जीत ली है निहाल सरीन। शिखर धवन देखें तो आईपीएल में लगातार दो शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। एलिसा हेली, ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, एलिसा हेली, इन्होंने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 95 विकेट लेकर रिकॉर्ड बनाया है। 95 विकेट लेकर सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है। टेनिस से देखें तो फ्रेंच ओपन टेनिस 2020, ये चार ग्रैंड स्लैम होते हैं उसमें से एक है। तो इसका जो सिंगल पुरुष का है वो राफेल नडाल को मिला है और महिला सिंगल का जो है, वुमेन सिंगल का जो है इगा स्विएटेक, ये पोलैंड की है, इनको मिला है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये पूछा जा सकता है, महिला का पुरुष महिला दोनों आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन महिला का ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट हमारा बैडमिंटन से है डेनमार्क ओपन 2020, ये नोजोमी ओकुहारा ने जीता है। नोजोमी ओकुहारा जापान की है। फुटबॉल से देखें तो football footballer of the year का खिताब पुरुष का गुरप्रीत सिंह संधू को मिला है और महिला का संजू को मिला है। सार संक्षेप देखें तो शिवांगी सिंह हमारे मुजफ्फरपुर बिहार की है। इनको इन्होंने राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला बन गई हैं। राफेल विमान उड़ाया इन्होंने। चैतन्य वेंकटेश्वरन वेंकटेश्वरन चैतन्य वेंकटेश्वरन ये ब्रिटेन के उच्चायुक्त का पद एक दिन के लिए इन्होंने संभाला, एक दिन के लिए पद इन्होंने संभाला। चर्चित स्थान देखें तो न्यू कैलेडोनिया क्यों चर्चित रहा? फ्रांस से अपनी स्वतंत्रता अस्वीकार कर दी। इसने कहा कि हमें फ्रांस से जो स्वतंत्रता मिली है हम उसके खिलाफ हैं, हम फ्रांस के साथ रहना चाहते हैं।
निधन देखें तो भानु अथैया ये हमारे इंडिया के प्रथम थी जो जिनको ऑस्कर अवार्ड मिला था, गांधी फिल्म के लिए मिला था, कॉस्ट्यूम डिज़ाइन किया था इन्होंने। अक्कितम अच्युतम नामूदरी, इनको पिछले साल ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, मलयालम कवि थे। रामविलास पासवान हमारे उपभोक्ता मामलों खाद्य रसद विभाग के ये मंत्री थे, कैबिनेट मिनिस्टर थे केंद्र सरकार के। पुरस्कार सम्मान देखें तो नोबेल प्राइज़ सबसे महत्वपूर्ण है। अर्थशास्त्र का जो नोबेल प्राइज़ है वो नीलामी सिद्धांत के लिए दिया गया है, पाल आर मिलोग्राम को और रॉबर्ट वी विल्सन को दिया गया है। चिकित्सा का देखें तो हेपेटाइटिस सी वायरस खोज के लिए दिया गया है, हार्वे जे ऑल्टर यूएसए के हैं, माइकल हार्टन यूके हैं और चार्ल्स एम राइस ये भी यूएसए के हैं। तो दो यूएसए के हैं, हार्वे और चार्ल्स, और माइकल साहब जो हैं ये यूके के हैं। शांति का नोबेल पुरस्कार भुखमरी से निपटने के प्रयासों और संघर्षशील क्षेत्रों में शांति के लिए विश्व खाद्य कार्यक्रम यानी कि एफ डब्ल्यू एफ पी को दिया गया है, डब्ल्यू एफ पी को दिया गया है। ये साहित्य का नोबेल प्राइज़ जो है वो बेमिसाल काव्यात्मक आवाज़ के लिए है, लुइस ग्लूक जो कि यूएसए के हैं, इनको दिया गया है। इनके जो रचनाएं हैं वो फर्स्ट बोर्न है, द वाइल्ड आयरिस है, फेथफुल है, वर्चुअस नाइट है। रसायन के लिए जो पुरस्कार दिया गया है नोबेल का वो जीनोम एडिटिंग विधि CRISPR Cas nine genetic scissor के लिए दिया गया है और इसके जो प्राप्तकर्ता है उनके नाम मैं भूल गया है, कमेंट में बता दूंगा आपको। भौतिकी का जो नोबेल प्राइज़ है ब्लैक होल पर रिसर्च के दिया गया है और इसको पाने वाले हैं रोजर पेनरोज यूके के, रेनहार्ड गेंजल जर्मनी के और एंड्रिया गेज ये यूएसए के। तो एक यूके के हैं, दूसरे जर्मनी के हैं, तीसरे यूएसए के हैं। स्वच्छ पुरस्कार 2020 ये स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान के लिए गुजरात राज्य के लिए और तिरुनेलवेली ज़िले के लिए दिया गया। सामुदायिक शिक्षा अभियान के लिए उत्तर प्रदेश राज्य के लिए और प्रयागराज जिले के लिए दिया गया है। शस्त्र रामानुज पुरस्कार 2020 ये साई एब्रा इजराइल के हैं, इनको दिया गया है। राइट लिवलीहुड अवार्ड 2020 ये चार व्यक्तियों को दिया गया है। नसरीन सोतेडेह ईरान के हैं, ब्रायन स्टीवेंसन यूएसए के हैं, लट्टी कनिंघम रेन निकारागुआ के हैं, एलिस बलियात्स्की व एनजीओ वियासना, ये दोनों को संयुक्त रूप से एलिस बलियात्स्की व एनजीओ वियासना ये दोनों बेलारूस के हैं, इनको भी दिया गया। चार लोगों को दिया गया है। Sandra Neiss life time achievement award ये हरीश हरीश कोटेचा को दिया गया, हरीश कोटेचा। अभियान सम्मेलन देखिए तो सामाजिक सशक्तिकरण के लिए उत्तरदायी एआई सम्मेलन जिसको हम कहते हैं raise 2020 responsible AI for special sorry social empowerment ये हुआ है।
SLINEX Sri Lanka India naval exercise ये त्रिंकोमाली श्रीलंका में हुआ है। मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2020 ये सभी क्वाड देश क्वाड देश कौन कौन से है? भारत है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है और जापान है। ये सभी चारों देश शामिल थे क्वाड देश। जिमैक्स 20 ये भारत जापान का संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है, उत्तरी अरब सागर में आयोजित किया गया। बोंगो सागर भारत बांग्लादेश द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है, बंगाल की खाड़ी में हुआ। विविध देखें तो देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क यानी जो कि स्थापित किया गया है जोगी खोपा असम में। जोगी घोपा कहाँ है? असम में। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है, multi modal logistic park. Tribes India e market place, ये ट्राइब्स के लिए है। ट्राइब्स की जो लघु वनोपज होती है उसके बिक्री के लिए मार्केट प्लेस है, एक बाजार ई मार्केट है ये, और का शुभारंभ 2 अक्टूबर 2020 को किया गया है। सबसे खतरनाक हस्तियों की सूची 2020 जारी की गई मैकेफी इंडिया के द्वारा जारी की गई। इसमें बताया गया है कि अगर इनको, इन हस्तियों को आप सर्च करते हैं ऑनलाइन तो आप वायरस के शिकार हो सकते हैं। नंबर एक पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो, रोनाल्डो है, और दूसरा तब्बू है, तीसरा तापसी पन्नू है, और चौथा अनुष्का शर्मा, और पांचवा सोनाक्षी सिन्हा है। टाइम्स मैगजीन 100 शक्तिशाली व्यक्तियों की सूची जारी की गई है 2020, और इसमें अलग-अलग श्रेणी बनाई गई हैं। तो लीडर श्रेणी में हमारे यहाँ के दो लोग हैं, नरेंद्र मोदी और कमला हैरिस। कमला हैरिस वहाँ की उपराष्ट्रपति चुनी गई है यूएसए की, और भारतीय मूल के हैं। पिता इनके जमैका के थे, माता इनकी तमिलनाडु की थी। टाइटन श्रेणी में एक है सुंदर पिचाई, आर्टिस्ट श्रेणी में आयुष्मान खुराना है, और पायनियर श्रेणी में रविंद्र गुप्ता है। आइकॉन श्रेणी में बिल्किस बानो, जो दिल्ली में जो शाहीन बाग के प्रदर्शन हो रहे थे उसमें जो बूढ़ी दादी थी वो, और अभी किसान आंदोलन में भी उनका नाम चर्चा में आया है, तो इनको शामिल किया गया है टाइम मैगजीन की 100 शक्तिशाली व्यक्तियों की सूची में, आइकॉन श्रेणी में बिल्किस बानो को। तो इसी के साथ ही हमारा अंक समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। अगर हमारे वीडियो पसंद आते हैं आपको तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।